Hello friends, welcome to my channel. So in this video we will discuss about the right approach what should be follow the UPSC beginners, right? कि आप अगर शुरुआत करने जा रहे हो UPSC preparation की तो क्या चीज़ें हैं जिनको आपको ध्यान में रखना है और जिनको अपने माइंड में रखते हुए आपको प्रिपरेशन को अप्रोच करना है, ठीक है। तो सबसे पहले तो मैं आपको बोलूँगी कि एग्ज़ाम को प्रॉपरली समझ लीजिए, एग्ज़ाम के पैटर्न को अच्छी तरह से समझ लीजिए, ठीक है। ये नहीं है कि किसी ने बोल दिया कि UPSC की प्रिपरेशन करो और आप भेड़ चाल की तरह उसके पीछे लग गए, ऐसा नहीं होना चाहिए। अपनी अपनी हर इंसान की कैपेसिटी होती है, ठीक है। आप क्या कर सकते हो, आपके इंटरेस्ट क्या हैं, ये ना हो आपका इंटरेस्ट स्टडी में हो ही ना और आप ये UPSC के पीछे चल पड़ो और अपने 1-2 साल वेस्ट कर लो, ठीक है। इसलिए सबसे पहले तो एग्ज़ाम के पैटर्न को प्रॉपरली समझो कि कितना टाइम ये चाहता है, क्या इसके लिए ज़रूरी है, ठीक है। सब कुछ आपको अच्छे से क्लियर होना चाहिए, उसके बाद आपने जो है उसकी प्रिपरेशन स्टार्ट करनी है, ठीक है। अपने माइंड को उस तरह से प्रिपेयर कर लेना है, ठीक है, कि अब जो रेडी रहे आने वाले टाइम के लिए, ठीक है। ये नहीं कि बस किसी ने स्कूल में या कॉलेज में बोल दिया था कि UPSC का एग्ज़ाम ऐसे ऐसे होता है तो आपने अपना गोल बना लिया और चल पड़े उसके पीछे, फिर जो अपने कैरियर की एज है वो भी आपने वेस्ट कर दी, ठीक है। ये नहीं है, इसका आपका मेन गोल क्या है, आपका मेन मोटिवेशन क्या है, ठीक है, उस सबको ध्यान में रखते हुए आपने अपनी प्रिपरेशन को स्टार्ट करना है। अगर ये सब सही रहेगा तो बिलीव मी, 1 साल लगे या 2 साल लगे, आपको कभी डिप्रेशन नहीं फील होगा, ठीक है, because at last you will succeed. और अगर आपका इंटरेस्ट ही नहीं है then you will have to face the hurdles, right. उसके बाद अगर आपने अपना माइंड बना लिया, ठीक है, कि हाँ हमें तो UPSC ही करना है, यही हमारा कैरियर सेट होगा, तो अपने आप को आने वाले चैलेंजेस के लिए रेडी कर लीजिए। सबसे पहले है इग्नोरेंस, ठीक है। इग्नोरेंस क्या है कि आपको UPSC के लिए एटलीस्ट 1 साल के लिए एक प्रॉपर जो टाइम टेबल है वो फॉलो करना पड़ेगा, ठीक है। आप ये नहीं बोल सकते कि एक दिन पढ़ लिया फिर 10 दिन आप घूमने चले गए, ठीक है, या फ्रेंड्स के साथ चले गए, ऐसा नहीं चलेगा, ठीक है। उनको आपको कई बार इग्नोर करना पड़ेगा, बहुत बार आपको फैमिली फंक्शंस इग्नोर करने पड़ेंगे, बहुत और उससे भी ऊपर आपको जो पीयर प्रेशर है या फैमिली प्रेशर है या रिलेटिव्स की बातें हैं, उनको इग्नोर करना पड़ेगा, सीखना पड़ेगा, ठीक है। यही चैलेंजेस होते हैं जो प्रिपरेशन में हर्डल डालते हैं, ठीक है। पढ़ना क्या है, पढ़ तो सब लेते हैं, लेकिन जिसकी लाइफ में ये वाले चैलेंजेस आते हैं उनको बहुत मुश्किल फेस करनी पड़ती है। फिर अपने आप को आपने प्रिपेयर करना है कि कंसिस्टेंट आपको हार्ड वर्क करना है एटलीस्ट वो 1 और 2 इयर्स, क्योंकि 1 ईयर का तो ये खुद एग्ज़ाम ही है, ठीक है। और एक साल आप उसको पहले प्रिपरेशन में दोगे, फिर प्रीलिम से लेकर इंटरव्यू तक एक साल और हो गया, यानी कि कुल मिला के आपके पास 2 साल रहेंगे, ठीक है। 2 साल आपको <clears throat> अपने आप को तैयार करना है कि आप उसमें जो है लगातार हार्डवर्क कर सकते हैं या नहीं कर सकते, ठीक है। और अगर आपको किसी भी तरह का कोई डाउट है तो सबसे पहले अपना माइंड सेटअप कीजिए, then start the preparation, ठीक है जी। यही सबसे ज़रूरी बातें हैं। पैटर्न, सिलेबस सब कोई बता देगा, ये बातें आपको कोई नहीं बताएगा, इन पे ध्यान देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उसके बाद चलो आपका सब कुछ फाइनल हो गया, ठीक है, आप कर लोगे, माइंड सेटअप भी कर लिया, आपका गोल ही UPSC है। अब आपको क्या करना है, अब आपको सिलेबस को उठाना है, ठीक है। UPSC का किसी की बातें नहीं सुननी है। यूट्यूब पे बहुत सारी वीडियोस आएंगी टॉपर्स की, उसने ये किया, उसने ये किया। देखिए टॉपर सबको सच नहीं बताते हैं, ठीक है, ये हमारा पर्सनल एक्सपीरियंस है, सब कुछ वो सच नहीं बताते हैं, वो बहुत कुछ आपको झूठ बोलेंगे, ठीक है। Then at last you will face the problem, ठीक है। सो ऐसा कुछ नहीं करना है। सबसे पहले आपको सही अप्रोच बता रही हूँ, सिलेबस को उठाना है, ठीक है। एक्चुअली में UPSC है क्या, ठीक है, उसको अच्छे से पढ़ना है, उसका ईच एंड एवरी कीवर्ड आपको थॉरली पढ़ना है कि UPSC आखिर आपसे चाहता क्या है, क्या चाहता है, आपको किस चीज़ की नॉलेज होनी चाहिए, ठीक है। ये नहीं कि किसी ने ये बोल दिया उसके पीछे भाग दिए, किसी ने वो बोल दिया उसके पीछे भाग दिए, ऐसा नहीं करना है, ठीक है। UPSC की डिमांड के अकॉर्डिंग कौन कौन से आपको लग रहा है कि सिलेबस में अच्छा ये पूछ रहा है, ठीक है, आपने सिलेबस में सपोज करो कीवर्ड साइबर सिक्योरिटी पढ़ा है, तो आपको पता चला कि ये सिलेबस है, ठीक है, इसके बारे में मुझे नॉलेज चाहिए, तो उसको थॉरली रीड कर लेना है। उसका ईच एंड जो एवरी कीवर्ड है उसको आपको कोशिश करनी है याद करने की। स्टार्टिंग में नहीं होगा, ठीक है, टेक your time, ठीक है। जब आप बार बार सिलेबस को देखोगे तो वो जो कीवर्ड्स हैं आपके माइंड में सेटअप हो जाएंगे, ठीक है। और then आपको जब आप न्यूज़पेपर पढ़ोगे या कोई एक्स्ट्रा मटेरियल देखोगे तो आपको पता रहेगा कि जी हाँ, हमें ये वाली चीज़ पे फोकस करना है, ठीक है। उसके बाद आपने क्या करना है, सिलेबस की एक कॉपी ले लेनी है जिसको आप हमेशा अपने पास रखोगे, ठीक है, ताकि जब आपको कोई टॉपिक दिखे तो फटाफट से सिलेबस में चेक कीजिए ये सिलेबस में है, then you have to read that topic. ऐसे करके आप न्यूज़पेपर के बहुत सारे टॉपिक्स को एलिमिनेट कर सकते हो, राइट। तो सिलेबस पे फोकस करते हुए उसके बाद सेकेंड ज़रूरी बात है कि जो पिछले 10 साल की एटलीस्ट हो सके तो उससे भी पीछे की, ठीक है, क्योंकि UPSC का पैटर्न जो है वो कुछ पता नहीं है उसका, ठीक है। तो पहले शुरुआत में आपने जो पहले लास्ट 10 इयर्स हैं उसकी कॉपीज़ निकाल करके अपने स्टडी टेबल पे रख लेनी है, ठीक है, और उनको एनालिसिस करना है उनका धीरे धीरे। अगर आप शुरुआत में हो तो आपको समझ नहीं आएंगी चीज़ें, क्या हो रहा है, ये क्या पूछ रहे हैं, कुछ समझ नहीं आएगा। डरना नहीं है, बस उनको डेली टाइम देना है, धीरे धीरे वो चीज़ें आपको समझ आने लगेंगी। इसका फ़ायदा क्या होगा? इसका फ़ायदा ये होगा कि जब आप UPSC की प्रिपरेशन स्टार्ट करते हो तो आपको इतने सारे जो रिसोर्सेज हैं वो बता दिए जाते हैं, ठीक है। आपको पता रहेगा कि उस रिसोर्स में से मुझे करना क्या है, ठीक है। गुप्ता पीरियड को पूछ रहे हैं तो मुझे गुप्ता पीरियड ही पढ़ना है। आर्ट एंड कल्चर में आर्किटेक्चर पे ज़्यादा फोकस कर रहे हैं तो मुझे आर्किटेक्चर ही पढ़ना है, ठीक है। मिडिवल हिस्ट्री पे कम जोर दे रहे हैं तो मुझे उसको इग्नोर करते हुए पहले आर्ट एंड कल्चर कवर करना है, एंशिएंट कवर करना है। तो आपको पता रहेगा, आपको वो गाइड करेंगे, ठीक है। उसके बाद अपने दिमाग में कोई कुछ भी कही जाए ये चीज़ बैठा लीजिए कि सिलेबस और जो PYQ है वही है UPSC के बेस की प्रिपरेशन, और एट लास्ट आपको सक्सेस इन्होंने ही दिलवाना है, ठीक है। आप हमारी वीडियोस भी चेक कर सकते हो जिसमें हमने PYQ का एनालिसिस कर रखा है, ठीक है, UPSC का सिलेबस भी डिस्कस किया हुआ है, ठीक है। तो आपको वैसे ही एनालिसिस करके क्या चाहिए आपको वो निकालना है और उसको पढ़ना है। सारा कुछ आप नहीं पढ़ सकते हो, ठीक है। At last you are a human, ठीक है। सारा कुछ आपके पढ़ के नहीं जा सकते हो, आपको बस जो उसका सिलेबस है और जो PYQ में है उस पर फोकस करके चलना है, ठीक है। और उसके बाद अपनी जो प्रिपरेशन है वो आपको एक पॉजिटिव माइंडसेट और राइट अप्रोच के साथ स्टार्ट कर देनी है, ठीक है। अपने आप को प्रिपेयर मेंटली और फिजिकली प्रिपेयर करते हुए। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अगर कोई आपका सजेशन है, आप किसी और चीज़ पे गाइडेंस चाहते हो तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। ठीक है, thank you so much.